मध्यप्रदेश में मौंसून की एंट्री में अब होगी थोड़ी सी देरी जी हाँ मध्यप्रदेश के निवासी जो इंतजार कर रहे थे कि कब मौंसून की बोचछारे आए और उन्हें तप्ती गर्मी से राहत मिले, उनके लिए थोड़ी सी निराश करने वाली खबर है, मौनसून जो 12 जून के बाद मध्यप्रदेश आने वाला था, वो लगभग 5 से 7 दिन की देरी से मध्यप्रदेश में प्रविश करेगा, ऐसा क्यों? विस्तार से आपको इस रि जून के बाद मध्यप्रदेश में मौनसून के एंट्री में होनी थी, लेकिन अब आपको बता दे कि 5 से 7 दिन की देरी से मौनसून जो है, वो मध्यप्रदेश में एंटर करेगा, माना ये जा रहा है कि एक नया सिस्टम जो है वो बेय ओफ बेंगॉल याने कि बंगाल की खाडी में डेवलप हुआ है जिसके चलते मौनसून में देरी बताई जा रही है जो खबर आ रही है उसके मुताबिक अब 18 जून के बाद मौनसून मध्यप्रदेश में एंटर करेगा दर्शकों को बता दे कि महराश्ट के कई हिस्सों को कवर कर चुका मौनसून है कि 18 जून के बाद मध्यप्रदेश में मौनसून के एंटरी होगी जिसके बाद पूरे मध्यप्रदेश में जोरदार बारिश देखने को मिलेगी वहीं मौनसून के पहले प्री मौनसून शार का सलसला मध्यप्रदेश में लगातार जारी है जिसको लेकर भी मौसम विभ के लिए औराब स्थृत्लाइब के लिए अ क्राफो underlying मौसम विभा के вперucker जारी किया गया है वहीं दर्शिकों को बता दे कि Oh और मध्य शेत्र जो है भूपाल का उसके लिए मौसम विभाग की तरफ सी अलो अलर्ट जारी किया गया है लेकिन फिलहाल ये भी आपको बताते चले कि मध्य प्रदेश में 18 जुन के बाद मौनसून के एंट्री होगी हाला कि एंट्री भले डीले हो गई हो लेकिन इस बार और मध्य प्रदेश में रहने वाला है मामले में जो भी अपडेट होगा वो एंट्री तक आप तक लेकर आएगा मध्य प्रदेश जुड़ी तेमाम ख़बरोकले बने रही हैं एंट्री तक के साथ झाल